खंडवा शहर की सबसे हाईटेक सिटी सिंगापुर सिटी, जिसमें आप पाएंगे हाईटेक सुविधा जैसे club house, banquet hall, indoor outdoor activity, pool, open lawn सहित भव्य मंदिर। इतना ही नहीं, आपको मिलेगा कॉलोनी में सीसीटीवी सर्विलांस के साथ फुल अंडरग्राउंड फिटिंग। देर किस बात की, लिमिटेड प्लॉट उपलब्ध है, अभी संपर्क करें। मध्य प्रदेश के खंडवा के पंधाना थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले बिलूद गांव के युवक बलराम सिंह पिता सुरेंद्र सिंह सगत ने अपने पिता सुरेंद्र सिंह पिता इंदर सिंह के साथ आकर पंधाना थाने में रिपोर्ट की कि वह गांव में रहता है, मजदूरी का काम करता है। आज लगभग सुबह नौ बजे उनके गांव में अक्षत कलश यात्रा निकल रही थी, जिसमें वह शामिल हुआ तथा गांव का निखिल पिता ललित मालवीय भी नारियल की थैली लेकर यात्रा के समय साथ चल रहा था। कलश यात्रा जैसे ही ग्राम पंचायत के पास पहुंची तो मैंने निखिल से शिव मंदिर में रखने के लिए एक नारियल और फूल मांगा तो निखिल ने बोला कि तू मेरे घर से नारियल लेकर आ और गाली गलौज करने लगा। मैंने गाली देने से मना किया तो निखिल ने हाथ में लिया हुआ नारियल मेरे सर पर मार दिया, जिससे मुझे सर में चोट लगी है। इस मामले में शिवपाल सिंह पिता और विक्रम सिंह राजपूत और शुभम सिंह पिता अंतर सिंह ने झगड़ा छुड़ाया। निखिल जाते जाते बोल रहा था कि अगर इसकी शिकायत की और आगे से मेरे से इस तरीके से नारियल मांगा तो जान से मार दूंगा। जिसके पश्चात शिवराम और शुभम दोनों ने मुझे घर लेकर समझाइश दी और मैंने ये घटना अपने पिता सुरेंद्र सिंह को बताई, जिसके बाद हम दोनों थाने पहुंचे और थाने में शिकायत की है। इस मामले में पंधाना पुलिस ने अपराध दर्ज किया है। वहीं आपको बता दें कि निखिल पिता ललित मालवीय ने भी थाने में इसी प्रकार का आवेदन दिया है और दोनों पक्षों की सुनवाई के बाद कार्रवाई करने के बाद पंधाना पुलिस की टीम ने कही है। छोटी छोटी चीज़ों को लेकर झगड़ा थाने पहुंचता है। हम कई बार बता चुके हैं कि इस तरह के झगड़ों में, इन सब झगड़ों का रिजल्ट क्या है एफआईआर के बाद कोर्ट में समझौता, बार बार कोर्ट के धक्के खाना और पैसे खर्च करना, मानसिक रूप से परेशान होना, सबसे बड़ी इस तरह की केसेस में जो जिम्मेदारी होती है वो बड़े बुज़ुर्गों की होती है। बड़े बुज़ुर्गों को ऐसे छोटे छोटे झगड़े आपस में बैठाकर समझाइश देकर ख़त्म करा देने चाहिए। इस दोनों मामले में दोनों युवा हैं, दोनों पर अपराध दर्ज होगा, थाने में रिकॉर्ड बनेगा, ज़िंदगी भर परेशान करेगा, ना कभी पासपोर्ट बनेगा और कभी नौकरी लग गई तो नौकरी लगने में दिक्कत आएगी। इसलिए ऐसे छोटे छोटे झगड़े घर बैठकर गांव में आपस में या शहर में सुलझा लेने चाहिए।
मैं ग्राम बिलूद में रहता हूँ। कलश यात्रा निकली थी, मैंने फूल मांगे तो उसने नारियल खींच के मार दिया।
क्या नाम है उसका?
निखिल।
कोई पुरानी घटना ना कोई
कोई कोई घटना नहीं।
कौन कौन थे और साथ में आपके?
मेरे गांव वाले थे।
ये घटना कौन से गांव की है?
बिलूद। हाँ बलराम सागर।
क्या नाम है आपका?
अच्छी लोकेशन पे प्लाट चाहिए, फाइनेंस कराकर मकान बनाना है, सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं। बिल्डिंग हो, ब्रिज हो, रोड हो, डैम हो, गरीब का घर हो, अमीर का आशियाना हो, ये सब बनाते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करें अथवा बड़ा बंपर ऑफिस में जाकर विजिट भी कर सकते हैं।